हाइड्रोनेफ्रोसिस। हमारे व्यूअर हैं, काफ़ी ज़्यादा डिमांड थी उनकी, भाई इसको भी समझा दो थोड़ा। तो समझते हैं हाइड्रोनेफ्रोसिस को क्या होता है, क्या है ये सब। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखते हैं हाइड्रोनेफ्रोसिस, ये तीन वर्ड का एक वर्ड होता है। तो हाइड्रो मतलब पानी होता है, नेफ्रो मतलब किडनी से लिया गया एक वर्ड है, नेफ्रॉन्स पाए जाते हैं इसलिए किडनी के लिए ये होता है नेफ्रो। और सिस मतलब जाहिर सी बात है किसी भी अंग में सिस लगा है उसका मतलब सूजन। तो भाई क्या होता है, किडनी के अंदर पानी भर जाता है तो किडनी के अंदर सूजन आ जाती है, तो इसलिए इसको बोलते हैं क्या, हाइड्रोनेफ्रोसिस। तो ये पानी भरता ही क्यों, जाहिर सी बात है हम जानते हैं भाई किडनी जो है ब्लड को फिल्टर करने का काम कर रही है। यहाँ पे आप फोटो में देखिए, एक तरफ से ब्लड आया और एक तरफ से चला गया, तो बचा हुआ जो वेस्टेज वाटर है, वेस्टेज उसका जो भी है यूरिन बोल सकते हैं आप, वो किडनी के द्वारा कलेक्ट करके नीचे यूरिटर से यूरिनरी ब्लेडर में पहुंचा दिया। यूरिटर जो नली लगी होती है ब्लेडर में पहुंच जाता है और ब्लेडर में इकट्ठा हो जाता है, और जब ब्लेडर फुल हो जाता है तो पेशाब लग जाती है। तो इस तरह से काम होता है। लेकिन कई बार इसमें रुकावट हो जाती है। जाहिर सी बात है किडनी के अंदर पानी कब भराएगा, उसमें कुछ ब्लॉकेज हो जाए, उसमें कुछ कुछ भी रुकावट हो जाए। तो समझते हैं इसके होने के कारण। दोस्तों इसके होने के कारण यही है कि भाई स्टोन हो जाए। कई बार क्या किडनी के अंदर स्टोन हो गया, पथरी हो गई है, पथरी का साइज़ बड़ा हो गया, तो जाहिर सी बात है पानी यूरिटर में नहीं जा पा रहा, पानी यूरिटर मतलब जो नली है उसमें ही नहीं जा पा रहा क्योंकि वो स्टोन ने रोक लिया है पानी। तो जाहिर सी बात है किडनी के अंदर पानी एक्स्ट्रा हो जाएगा, एक्सेसिव वाटर भरा जाएगा, तो किडनी फूल जाएगी और किडनी में सूजन आ जाएगी, फिर दर्द भी होगा। तो एक कारण ये होता है भाई स्टोन। दूसरा है भाई यहाँ पे इनलार्ज ऑफ प्रोस्टेट ग्लैंड। जो प्रोस्टेट ग्लैंड होती है, यहाँ पे आप फोटो में देखिए, ये हमारा जो यूरेथ्रा होता है, यूरेथ्रा के चारों ओर होती है, ठीक है। तो ये प्रोस्टेट ग्लैंड ही है जो हमें पेशाब कंट्रोल करती है, भाई कब पेशाब करना है नहीं करना है। तो ये क्या इस तरह से आप यहाँ से मान कर रखते हैं, ये ये सपोज ये यूरेथ्रा है, यूरेथ्रा इस पर ऐसे लगी रहती है, ये प्रोस्टेट ग्लैंड इसको बिल्कुल पैक करके ऐसे लगी रहती है। अब ये ये ऐसे ऐसे होती है। तो कई बार क्या होता है, ये जो प्रोस्टेट ग्लैंड है इसका साइज़ बढ़ जाता है, और साइज़ बढ़ेगा तो ये सिकुड़ जाता है यूँ। जब मोटी होगी प्रोस्टेट ग्लैंड तो यूँ यूँ करके सिकुड़ जाती है, यूँ यूँ, तो यूरेथ्रा दबने लगता है। तो आदमी जब पेशाब करने जाता है तो उसकी पेशाब उतर नहीं पाती है, और जब यूरिनरी ब्लैडर में पानी ज़्यादा भरा है तो जाहिर सी बात है किडनी के अंदर तो और एक्स्ट्रा भर जाएगा, किडनी का पानी निकल ही नहीं पा रहा तो kidney me pani एक्स्ट्रा हो जाएगा। तो ये जो प्रोस्टेट ग्लैंड होती है वो उसको रोक देती है, ब्लॉक कर देती है, तो फिर पानी बाहर नहीं निकल पाता बॉडी में से, तो किडनी के अंदर पानी भर जाता है। तो दूसरा कारण ये है। तीसरा कारण ये दोस्तों, कई बार क्या है कि ट्यूमर वगैरह बन जाता है किडनी के अंदर, भाई किसी कारण से गठान आ गई, इन्फेक्शन की वजह से ट्यूमर बन गया, स्टोन नहीं है लेकिन ट्यूमर है, तब भी पानी रुक जाता है। कुछ इन्फेक्शन के कारण में किडनी का जो वर्क करने की क्षमता है ख़राब हो जाती है, तो एक्स्ट्रा पानी वो भेज नहीं पाती यूरेटर में और यूरिनरी ब्लैडर में, तो वो पानी भर जाता है। तो इसलिए बोलते हैं इसे दोस्तों हाइड्रोनेफ्रोसिस। हाइड्रो का मैंने आपको बता दिया पानी कैसे भरता है। अब यहाँ पर समझते हैं इसके लक्षण कि भाई अगर किसी को ये हो रहा है तो पता कैसे चलेगा? जाहिर सी बात है इसमें दर्द होता है, किडनी के दोनों तरफ यहाँ पे पीछे की तरफ बैक साइड में दर्द होता है, कई बार पेट में भी दर्द होने लगता है। और पेशाब जब आदमी करेगा, अगर उसकी प्रोस्टेट बढ़ गई होगी, अगर प्रोस्टेट के कारण हुआ ये चीज़, तो पेशाब करने में दर्द होगा, ठीक है, पेनफुल यूरिनेशन होगा। और फिर क्या हो सकता है यहाँ पे कि कई बार लोगों को पेशाब में पीलापन आ सकता है, पेन होगा। और यही दोस्तों कि इसमें सिर्फ और सिर्फ यही होता है दर्द, इसके अलावा कुछ नहीं होता। आदमी को ऐसा लगता है कुछ गड़बड़ी है, फिर वो डॉक्टर के पास जाते हैं, फिर डॉक्टर डायग्नोज कैसे करता है इसको समझो थोड़ा। डायग्नोज करने के लिए यही है कि दोस्तों वो डॉक्टर अंदाजा लगा सकता है कि भाई अगर बंदे को पेशाब करने में दर्द हो रहा है तो प्रोस्टेट की गलती है, तो वो सोनोग्राफी करवा सकते हैं, अल्ट्रासाउंड हो सकता है, तो उसमें पता चलेगा भाई सोनोग्राफ प्रोस्टेट नॉर्मल आया, तो फिर डॉक्टर जो है किडनी का सोनोग्राफी करा सकता है, तो उसमें पता चल जाएगा कि भाई ट्यूमर या स्टोन हो सकता है, दो चीज़ हो सकती है। इन तीन चीज़ों के अलावा कुछ चीज़ नहीं होती है, स्टोन, ट्यूमर और प्रोस्टेट, ये तीनों का ही Diagnosis जो है सोनोग्राफी के द्वारा किया जाता है। और ज़्यादा से ज़्यादा यूरिन की जांच की जा सकती है, यूरिन कल्चर, यूरिन वगैरह ये सब हो सकता है, इसके इसके द्वारा ये पता चल जाता है। तो यहाँ पे हमने जान लिया दोस्तों इसके लक्षण क्या होते हैं, इसके Causes क्या होते हैं और आ, जो है डायग्नोस कैसे करना है। अब बात की जाए कि भाई इसका ट्रीटमेंट क्या हो सकता है, तो देखो भाई ट्रीटमेंट डिपेंड करता है कि कारण क्या हो सकता है। प्रोस्टेट की वजह से तो जाहिर सी बात है प्रोस्टेट को कम करने वाली दवा देना पड़ेगी, अगर स्टोन की वजह से तो स्टोन का दवा चलेगा, और ट्यूमर वगैरह है तो उसमें कुछ एंटीबायोटिक्स चलेंगे यूटीआई वगैरह के। तो यही इसका ट्रीटमेंट होता है। ऐसा कोई मैं सेपरेट नहीं बता सकता कि इसमें आप ये दे दो, क्लियर कट नहीं है, बट डिपेंड करता है किस वजह से हुआ है। तो दोस्तों ये होता है नेफ्रोसिस। और एक बात और बता दूं दोस्तों कि नेफ्रोसिस ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ एक किसी पर्टिकुलर एज के व्यक्ति को हो, नेफ्रोसिस अनबॉर्न बेबी को भी हो सकता है। अनबॉर्न बोल जो बच्चा पैदा ही नहीं हुआ पेट के अंदर, मतलब यूट्रस के अंदर है फीटस, उसको भी हो सकता है, क्योंकि ये जो कई बार डिपेंड करता है कि किडनी की संरचना के ऊपर, किडनी की संरचना कैसी है, उसका डिज़ाइन कैसा है। तो कई बार क्या है नेफ्रोसिस पेट में भी हो सकता है और किसी भी एज में हो सकता है, सत्तर साल में, पचास साल में, बीस साल में, दस साल में, पाँच साल में, कभी भी हो सकता है। स्टोन कभी हो सकता है, ट्यूमर कभी भी बन सकता है, प्रोस्टेट इनलार्ज कभी भी कर सकती है, तो इसका ऐसा कोई वो नहीं है, ठीक है। तो ये जेनेटिकल भी नहीं है हालांकि। सो ये कुछ कारण हैं, लक्षण हैं। आई होप कि आपको समझ में आया होगा। सो आज के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा। अच्छा लगा तो लाइक करो, नहीं लगा तो डिसलाइक कर सकते हैं। कोई कमेंट है, क्वेरी है तो कमेंट करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।